अपना दर्द सबको ना बताएं, क्योंकि सबके घर में मरहम नहीं होता, मगर नमक हर एक के घर में होता है। क्यों हम भरोसा करें गैरों पर, जबकि हमें चलना है अपने ही पैरों पर। नमस्कार, मैं हूं मोहित Kamal shrimali, आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और आज के विशेष एपिसोड में, यानी कि 30 मई के आज के राशिफल में। साथ ही आप सभी को बधाई एवं शुभकामनाएं देना चाहता हूं जिनका आज बर्थडे है, जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार सफलता का दिन है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की। आज तारीख जो है वो 30 मई 2021 है, वार रविवार है। आज के विशेष उपाय में किस वस्तु के दान से क्या मिलता है फल, इस एपिसोड के अंत में आपको बतलाऊंगा। संवत 2078 का ज्येष्ठ कृष्ण पक्ष अभी चल रहा है, पंचमी तिथि है, उत्तराषाढ़ा नक्षत्र का साथ आपको मिलने वाला है चार बज के चालीस मिनट तक। उसके बाद में श्रवण नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। मकर राशि में आज पूरे दिन चंद्रमा स्थित रहेंगे। वहीं पे राहु काल दोपहर में साढ़े चार बजे से शाम को छह बजे तक रहेंगे। शुभ चौगड़िया मुहूर्त आज के दिन के लिए सुबह आठ पचास से लेके ग्यारह पचास का है। इसके बाद में दूसरा मुहूर्त जो आपको मिलेगा वो दोपहर में एक बज के बीस मिनट से दो बज के पचास मिनट तक का मिलेगा। दक्षिण दिशा में आज के दिन यात्रा अगर आप करना चाहते हैं तो आपके लिए सफलतादायक रहेगी, अच्छी रहेगी। वहीं पे पश्चिम दिशा में, नैऋत्य दिशा में या ईशान दिशा में अगर आप ट्रैवल करना चाहते हैं तो घी खा करके और सूंघ करके फिर कीजिएगा, ताकि उसे आप कम से कम लॉस का बना सकें, क्योंकि ये जो दिशाएं मैंने आपको बताई है ये आज के दिन दिशा शूल देती है। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि ये दिशाएं, यानी कि पश्चिम दिशा, नैऋत्य दिशा और ईशान दिशा में अगर आज आप ट्रैवल करते हैं तो आपको प्रॉफिट नहीं होगा। आप जिस मकसद से ट्रैवल कर रहे हैं वो मकसद पूरा नहीं होगा। सूर्यकालीन कुंडली में आज के दिन आपको जो शुभ ग्रह योग मिलने वाले हैं वो है संख्या योग, भद्र महापुरुष योग, सुनफा योग, भारती योग, केंद्र त्रिकोण राजयोग और वहीं पे काहल योग। यहीं पे समझने की ज़रूरत है, जब राजयोगों की बात होती है तो राजयोगों में क्या मतलब है। राजयोग जैसे कि आपको नाम से ही मालूम चलता है, राज करने लायक योग। इसके ऑपोजिट में होते हैं दुर्योग, दरिद्र योग। तो राजयोग जो होते हैं, राजयोग एक इंसान को रंक से राजा बनाने की क्षमता रखते हैं, पावर रखते हैं अपने में।
हर किसी की कुंडली में ये होते हैं। अब कब ये जाकर के सही समय पे एक्टिवेट होते हैं, कब इनके ऊपर दुर्योग जो है, जो दुष्प्रभाव जो है दूसरे योगों का, वो पड़ता है, जिसके कारण ये कम पड़ जाते हैं। ये समझने की ज़रूरत है। ये हर एस्ट्रोलॉजर भी आपको बता सकता है और वहीं पे आप खुद भी जानना चाहते हैं तो सिर्फ और सिर्फ राजयोग जन्म पत्रिका जो है इसके माध्यम से भी जान सकते हैं। कोई रॉकेट साइंस नहीं है राजयोगों को समझना और उसके ऊपर एक्ट करना। हर किसी की कुंडली में है। बस बात यहाँ पे ये आती है कि हम जब कोई परिश्रम करते हैं, हम कोई मेहनत करते हैं, तो उस मेहनत का जो फल है वो हम अक्सर सोचते हैं कि क्यों हमें नहीं मिल रहा, हम इतनी मेहनत कर रहे हैं इसके बावजूद भी हमें सक्सेस क्यों नहीं मिल रही। तो ये अल्टीमेटली आप यहाँ पे ये तो समझ सकते हैं कि इसके पीछे कोई दूसरी पावर भी है जो आपको सक्सेस पाने से रोक रही है। अगर आप इस चीज़ में विश्वास करते हैं तो एक बार राजयोग जन्म पत्रिका ज़रूर अपनी बनवाएं और अपनी ही नहीं अपने पूरे परिवार के लिए बनवाएं। जो बच्चे छोटे हैं उनके बारे में भी आप पता कर सकें कि आगे आने पे कौन से समय में इनको एक्चुअल में सक्सेस बड़ी मिलेगी, तो उसके हिसाब से आप अभी से अपने बच्चों को डायरेक्ट कर सकते हैं, एक सही दिशा में ले जा सकते हैं, ताकि जब उनका समय आए तो वो भी अच्छे से चमक सकें। अब बात करते हैं लाख रुपए की। हर चीज़ हर समय उपयोगी नहीं होती। जैसे गर्मी में रजाई उपयोगी नहीं है और ठंड में उसकी बहुत ज़रूरत है। पंखा ठंड में ज़रूरत नहीं है पर गर्मी में उसके बिना रहा नहीं जा सकता। इसलिए किसी भी चीज़ की इंपॉर्टेंस जो है वो कम करके नहीं आंकनी चाहिए है। हर किसी का समय होता है, उस समय पे वो चीज़ दूसरों से बहुत ज़्यादा प्रेशियस बन जाती है। तो आइए अब बात करते हैं आज के राशिफल की, यानी कि 30 मई 2021। सबसे पहले हम बात करेंगे मेष राशि की। तो यहाँ पे मेष राशि के अंदर आज चंद्रमा राशि भाव से टेंथ हाउस में स्थित है। विपत तारा का साथ मिल रहा है और अष्टक वर्ग में 36 डॉट्स आज आपको मिल रहे हैं। ओवरऑल सिचुएशन को देखते हुए यहाँ पे आज आपको 67% पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। यहाँ पे कोई भी नया काम आप करने वाले हैं तो बहुत ही ज़्यादा ओपन हार्टेड होके, बहुत ही ज़्यादा फोर्स से आज आप कर पाएंगे। एक होता है कभी भी नया काम शुरुआत होती है तो उसके अंदर आदमी थोड़ा घबराया हुआ होता है, कॉन्फिडेंस थोड़ा डगमगाया हुआ होता है, बहुत ही ज़्यादा सेल्फ डाउट होता है। तो इन सबसे आज आप छुटकारा पाके बहुत ही ज़्यादा अच्छे खुले मन से अपने काम को करने की कोशिश करेंगे। वहीं पे व्यापार अगर आप करते हैं, अगर आप जॉब करते हैं, तो दोनों में आज आप सबको सफलता पूरी मिलेगी। वहीं पे शाबाशी भी आज के दिन आपको मिल सकती है। अब यहीं पे देखा जाए तो जो जॉब करते हैं उनके लिए शाबाशी तो शाबाशी है, एप्रिसिएशन है, पर जो यहाँ पे बिजनेस करते हैं उनके लिए शाबाशी क्या है?
उनके लिए एक्स्ट्रा धन लाभ जो होता है वो एक शाबाशी का तरीका है। तो यहाँ पे जो व्यवसाय है करते हैं, जो व्यापारी हैं, उनके लिए आज धन लाभ की अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा बढ़ रही हैं। वहीं पे परिवार में और अपने लाइफ पार्टनर से, चाहे आपका हस्बैंड है या वाइफ है, आप यहाँ पे औरत महिला हैं जो आप देख रही हैं ऐसे, तो आपके हस्बैंड, और यहीं पे अगर आप आदमी हैं, पुरुष हैं जो आप ये देख रहे हैं, तो आपकी यहाँ पे वाइफ। यहाँ पे हर किसी से, परिवार में और अपने जीवन साथी से, दोनों से आपको आज सुख मिलेगा, उनसे सपोर्ट मिलेगा। अगर आप किसी चीज़ को लेकर के चिंतित थे तो वो चिंता भी आज के दिन यही लोग मिलकर के दूर करेंगे। इन सब बातों को देखते हुए सेल्फ कॉन्फिडेंस आज आप में बहुत ज़्यादा भरा हुआ रहेगा। सेटिस्फैक्शन हर चीज़ को लेकर के बहुत ज़्यादा हाई नोट पर रहेगा। शुभ रंग आज आपके लिए रहेगा ब्राउन और शुभ अंक रहेगा नंबर सात। अब बात करते हैं वृष राशि की। तो वृष राशि के लिए राशि भाव से आज के दिन नाइन्थ हाउस में चंद्रमा स्थित है। वहीं पर अधिमित्र तारा का सात और अष्टक वर्ग में ट्वेंटी डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन मिल करके आज के दिन आपको यहाँ पे 45% बेयर मिनिमम बचाने की कोशिश कर रही है। हेल्थ में अगर स्पेसिफिकली आज सबसे पहले हम बात करेंगे हेल्थ की, तो हेल्थ के अंदर आज आपको बॉडी में कमजोरी देखने को मिल सकती है, छाती में दर्द देखने को मिल सकता है और वहीं पे एपेटाइट जो है, भूख होती है इंसान में खाने की, तो वो आज आपके अंदर नहीं देखी जा सकती। यात्रा अगर आप करना चाहते हैं तो दो बार सोच करके फिर घर से बाहर निकलने की कोशिश करिएगा। अच्छा होने की बजाय बुरा होने के आसार आज ज़्यादा नज़र आ रहे हैं। यहीं पे आज के दिन कोई भी काम करना चाहते हैं तो उसमें रुकावटें आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी और उसी के साथ में मानसिक परेशानी जो है, कन्फ्यूजन है चीज़ों को लेके, खुद के रोल को लेकर के, खुद के काम को लेकर के, वो ज़्यादा आज आपको देखने को मिल सकता है। व्यापारियों को भी आज के दिन नॉर्मल से ज़्यादा प्रिकॉशन लेने की ज़रूरत है, ज़्यादा उनको एक्टिव होने की ज़रूरत है, अपने आसपास में नज़र रखने की ज़रूरत है। चोरी की आज के दिन प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा बन रही है। कोई ऐसे इंसान का आपके शॉप में आना, आपके शोरूम में आना, प्रोबेबिलिटी ज़्यादा बन रही है जो आपको हानि पहुंचा सकता है। इन बातों को ध्यान में रखते हुए जो लोग एक अच्छे पोजीशन में हैं, यानी कि सरकारी नौकरी कर रहे हैं या कंपनी में मैनेजमेंट लेवल पे हैं, तो आज उनके लिए भी दिन बहुत ज़्यादा ईजी नहीं रहने वाला है, बहुत ही ज़्यादा हेक्टिक रहने वाला है, बहुत ही ज़्यादा कन्फ्यूजन से भरा रहने वाला है और वहीं पे जो आपकी ड्यूटीज़ हैं वो आप पूरी नहीं कर पाएंगे, ऐसा आज का दिन हो सकता है। शुभ रंग आज आपके लिए ब्लू रहेगा और शुभ अंक आज आपके लिए नंबर टू रहेगा। अब बात करते हैं मिथुन राशि की। तो मिथुन राशि के लिए राशि भाव से एट्थ हाउस में चंद्रमा स्थित है, वध तारा का साथ मिल रहा है, अष्टक वर्ग में 28 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन 33% सपोर्ट की बन रही है। एट्थ हाउस का चंद्रमा नेगेटिव होता है, हर बार मैं आपको बताता हूँ। यहीं पे आज के दिन आपको कोविड से, इस महामारी से बहुत ज़्यादा बचने की ज़रूरत है। सांस में, सांस लेते हुए आज आपको समस्या आ सकती है। वहीं पे आपको आज डाइजेशन से बहुत ज़्यादा बड़ी परेशानी देखने को मिल सकती है। यहाँ पे आज के दिन आपको पेट में ज़्यादा गड़बड़ी फेस करनी पड़ेगी। वहीं पे आज के दिन आप दूसरों से, घर के बाहर जो लोग हैं उनसे झगड़ा कर सकते हैं, घर के अंदर जो लोग हैं उन पे हावी होने की आप कोशिश कर सकते हैं। सभी सिचुएशंस को देखते हुए आज के दिन कहा जा सकता है कि आप पर उंगलियां ज़्यादा उठेगी, हाथ आपको सपोर्ट देने के लिए कम मिलेंगे। अगर आप गिर रहे हैं तो लोग उल्टा आपको धक्का देने की कोशिश करेंगे, ये बात को ध्यान में रखिए। मैं नेगेटिविटी नहीं फैला रहा हूं, ये आपको पहले बता देता हूं। आपको आने वाले समय का आभास दिला रहा हूं कि आगे आने वाला समय कैसा है, उसके लिए आप ऑलरेडी अपने आप को प्रिपेयर कर लीजिएगा। शुभ रंग आज आपके लिए रहेगा गोल्डन, शुभ अंक रहेगा नंबर छः। अब बात करते हैं कर्क राशि की। तो कर्क राशि के लिए राशि भाव से सेवेंथ हाउस में चंद्रमा है, संपत तारा का साथ है और अष्टक वर्ग में आज के दिन आपको 24 डॉट्स मिल रहे हैं। ओवरऑल सिचुएशन 100% पॉजिटिविटी की बन रही है। आज के दिन जो बिजनेसमैन है या तो फिर सरकार के लिए काम करते हैं तो उनके लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी दिन साबित हो सकता है। जानकारी में अपने आसपास में क्या चल रहा है, क्या कंपटीशन कर रहा है, घर में अगर कोई है जो आपके खिलाफ प्लानिंग कर रहा है, तो इन सब चीज़ों की जानकारी आज आपको समय रहते मिल जाएगी। वहीं पे अलग-अलग सोर्सेज से आज आपको धन लाभ हो सकता है और वाहन अगर आप खरीदने की कोशिश कर रहे थे, बहुत समय से प्लानिंग कर रहे थे पर खरीद नहीं रहे थे, तो आज ये भी मुमकिन हो सकता है। सम्मान में, पद प्रतिष्ठा में आज के दिन आपको भारी वृद्धि देखने को मिलेगी और वहीं पे दाम्पत्य जीवन में और पारिवारिक जीवन में संतुष्टि, सेटिस्फैक्शन आज आपको देखने को मिलेगा। खाना पीना आज अच्छा मिलेगा और यात्राएं जो आप करना चाहते हैं वो आपके लिए प्रॉफिटेबल साबित होंगी। शुभ रंग आज आपके लिए पिंक रहेगा, शुभ अंक आपके लिए नंबर टू रहेगा। अब बात करते हैं सिंह राशि की। सिंह राशि के लिए राशि भाव से सिक्स हाउस में चंद्रमा स्थित है, जन्म तारा का साथ मिल रहा है और अष्टक वर्ग में आज आपको 27 डॉट मिल रहे हैं। ओवरऑल सिचुएशन मिल करके आपके लिए 67% यहाँ पे पॉजिटिव बन रही है। आज के दिन घर में और घर के बाहर जो भी लोग आपको हानि पहुंचाना चाहते थे, आपके लिए कुछ गलत करना चाहते थे, आपको डुबाने की कोशिश कर रहे थे, तो उन सभी का नाश हो जाएगा, उनसे छुटकारा मिल जाएगा। ओवरऑल हेल्थ भी अगर आज आपकी देखी जाए तो नॉर्मल से ज़्यादा बेहतर होगी, बहुत ज़्यादा मोटिवेटेड आज के दिन आप फील करेंगे। आज का दिन कहा जाए तो सुबह उठते ही इंसान एक ग्लो के साथ में उठता है, एक मोटिव, एक पर्पस के साथ में उठता है, तो वैसा दिन आज आपको देखने को मिल सकता है।
परिवार से आज पूरा सपोर्ट मिलेगा। वहीं पे दोस्त जो हैं उनके साथ में अच्छा समय आज बिताने को आपको मिल सकता है। जो भी प्रयास करेंगे वो भी आज के दिन आपके लिए प्रॉफिटेबल सिद्ध होंगे, धन लाभ के सिद्ध होंगे और आपको आगे पुश करने के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। शुभ रंग आज आपके लिए रहेगा ग्रीन और शुभ अंक जो है वो रहेगा नंबर चार। अब बात करते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि के लिए राशि भाव से आज के दिन फिफ्थ हाउस में चंद्रमा स्थित है, वध तारा का साथ है और अष्टक वर्ग में आज के दिन आपको 27 डॉट्स मिल रहे हैं। ओवरऑल सिचुएशन 33% सपोर्ट की है। सुबह उठते ही सबसे पहले इंसान उठना चाहता है अच्छे मूड के साथ में, एक पर्पस के साथ में, एक खुशी के साथ में। यहाँ पे आज ये सारी चीज़ें आपसे छीन ली गई हैं। उठेंगे आप सबसे पहले टेंशन में, वहीं पे दूसरी बातों को लेकर के कंफ्यूजन में उठेंगे कि क्या आगे करना है, क्या नहीं करना है, जो चीज़ें चल रही है वो कैसे चल रही है, उसको कैसे बदला जाए। कई बार जैसे दिन शुरू होता है उससे ही आगे का दिन अपने आप निर्धारित हो जाता है। यहाँ पे आज आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है कि सुबह जब उठते हैं थोड़ा अपने आप को कंट्रोल में करने की कोशिश कीजिए, अपने थॉट्स को रीअलाइन करने की कोशिश कीजिए, योगा कीजिए या मेडिटेशन कीजिए सुबह उठते ही, तो अपने आप को वापस रीसेंटर आप कर पाएंगे। यहीं पे धन की हानि आज आपको देखने को मिल सकती है, बच्चों की असफलता से आप दुखी हो सकते हैं और वहीं पे बच्चों की सेहत को लेकर के भी आज आप ज़्यादा चिंतित नजर आ सकते हैं। अगर आप जुआ खेलते हैं या तो फिर सट्टेबाजी में आपका इंटरेस्ट ज़्यादा है, स्पेकुलेटिव मार्केट में या तो फिर शेयर मार्केट में अगर आप इन्वेस्टमेंट्स करते हैं तो आज के दिन बहुत ज़्यादा संभल करके आपको चलने की ज़रूरत है। प्रॉफिट की जगह हानि होने की चांसेस आज यहाँ पे ज़्यादा हैं। वहीं पे फिजूल खर्ची भी आज आपके हाथ से बहुत ज़्यादा होगी। इन सभी बातों को देखते हुए शुभ रंग जो है आपके मूड को एलिवेट करने के लिए वो रहेगा येलो, शुभ अंक रहेगा नंबर फाइव। अब बात करते हैं तुला राशि की। तुला राशि के लिए राशि भाव से फोर्थ हाउस में चंद्रमा है। ये चंद्रमा शुभ नहीं कहलाता। अधिमित्र तारा का आपको साथ मिलेगा अष्टक वर्ग में 26 डॉट। ओवरऑल सिचुएशन 67% सपोर्ट की है। आज का दिन संदेह का है, डाउट का है, तकलीफ का है। हेल्थ के अंदर आपको पेट से गड़बड़ी देखने को मिल सकती है, माताजी की सेहत को लेके चिंता ज़्यादा रह सकती है। कोई भी प्लानिंग कर रखी थी आपने तो आज उस प्लानिंग में आप भूल जाइए कि आपने कोई भी प्लान बनाया था, क्योंकि जो भी प्लान बनाया था आज वो आपको गलत तरफ ही ले जाने वाला है। इन बातों को ध्यान में रखना है। 67% सपोर्ट मिल रहा है। सपोर्ट का मतलब जो गलत हो सकता है, जो चीज़ें नीचे गिर सकती है, उसको बचाने की कोशिश। तो 67, 100 में से 67% जब मैं बोलता हूँ सपोर्ट मिल रहा है, तो इन सिचुएशंस को आप खुद अपने आप कंट्रोल कर पाएंगे। आज के दिन दुख आपको मिल सकता है। किसी के साथ में अच्छा रिश्ता था, कोई दोस्त था या कोई कलीग था, तो उसके आज कुछ होने से, उसके कुछ बोलने से आज आपको दुख मिलेगा। धन हानि होगी, चोरी या सामान खो जाने से आज आप बहुत ज़्यादा परेशान भी हो सकते हैं। अपने जो बिलोंगिंग्स है, अपनी गाड़ी है, एक बार हर चीज़ को चेक कर लीजिएगा समय रहते हुए। वहीं पे शत्रु जो है, आज ऐसे शत्रु बनेंगे जो शक्तिशाली लोग हैं। हो सकता है गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ जो हुए उनसे कुछ कहा सुनी हो गई, तो वहाँ पे उन्होंने ठान लिया कि अब आपका काम नहीं होने देना, मतलब नहीं होने देना। तो ऐसे लोगों से आज परेशानी आपको देखने को मिल सकती है। अपने आप को ज़्यादा एनर्जेटिक बनाने के लिए, अपनी पोजीशन को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करने के लिए आज आपको रेड कलर का इस्तेमाल करना चाहिए। और वहीं पे शुभ अंक जो है वो आज रहेगा आपके लिए नंबर छः। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की। तो वृश्चिक राशि के लिए राशि भाव से थर्ड हाउस में चंद्रमा स्थित है, विपत तारा का साथ है और अष्टक वर्ग में 40 डॉट्स है। ओवरऑल सिचुएशन 67% यहाँ पे पॉजिटिविटी की है। आज अच्छे कपड़े पहनने को मिलेंगे, अच्छे कपड़ों की शॉपिंग होगी, चाहे वो ऑनलाइन शॉपिंग आप करें। घर परिवार की महिलाओं के लिए जेवर जो हो गए, गोल्ड हो गया, वो खरीदने की कोशिश हो सकती है। सोसाइटी के अंदर जो आपका नाम है वो सिर चढ़ के बोलेगा लोगों के। हर कोई आज आपको बहुत ही ज़्यादा मोटिवेट करेगा, आपकी प्रशंसा करेगा। शत्रु जो हैं, चाहे घर के अंदर हो गए, घर के बाहर हो गए, ऐसे लोग हो गए जो जान पूछ के आपके कामों के अंदर अड़चन डालने की कोशिश करते थे, तो उन सभी पर आज आप विजय पा लेंगे। सेल्फ कॉन्फिडेंस आज आपका बहुत ज़्यादा हाई रहेगा। वहीं पे घर में और घर के बाहर आपको दोनों तरफ से खुशी आज के दिन पूरी मिलेगी। इस खुशी से हो सकता है आप इमोशनल भी थोड़े हो जाएं। आकर्षण जो है, हर इंसान के अंदर एक ग्लो होता है, एक अट्रैक्शन की पावर होती है, वो आज आपके अंदर बहुत ज़्यादा रहेगी। चाहे दोस्तों को हो, चाहे ऑपोजिट सेक्स को हो, हर किसी को अट्रैक्ट करने में आज आप सक्सेसफुल रहेंगे। शुभ रंग आज आपके लिए रहेगा ग्रे, शुभ अंक रहेगा नंबर सात। अब बात करते हैं धनु राशि की। धनु राशि के लिए राशि भाव से सेकंड हाउस में चंद्रमा है, प्रत्यारी तारा का साथ मिल रहा है, अष्टक वर्ग में 22 डॉट्स है। ओवरऑल सिचुएशन ये जो पूरी बन रही है, ये बन के आपको 33% सपोर्ट देने की कोशिश करेगी। आज के दिन मान सम्मान में हानि देखने को मिल सकती है। ऐसे कुछ एक्शंस आप ले सकते हैं जो आप सोच रहे थे कि आप दूसरों से छुप करके कर रहे हैं, पर वो अपने आप सबके सामने आ जाएंगे। आज के दिन मेंटली आप बहुत ही ज़्यादा स्ट्रगल देख रहे हैं, बहुत अपने आप के अंदर ही खिंचाव महसूस कर रहे हैं, क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। आज सेल्फ डाउट आप पर बहुत ज़्यादा हावी रहेगा। वहीं पे नेत्रों को लेकर के आज के दिन चिंतित हो सकते हैं।
बिना बात के जो आप खर्चे नहीं करना चाहते थे, दूसरों पर इंप्रेस करने के लिए आप नहीं खर्चे करना चाहते थे, आज वो खर्चे भी करने पड़ सकते हैं। पाप कार्यों की तरफ आपकी प्रवृत्ति ज़्यादा बढ़ेगी। ओवरऑल आज का दिन थका देने वाला है, मेंटली भी और फिजिकली भी। इन बातों को ध्यान में रखते हुए येलो कलर का आज इस्तेमाल करने की आप कोशिश कीजिएगा। शुभ अंक जो रहेगा आपके लिए वो रहेगा नंबर फाइव। अब बात करते हैं मकर राशि की। तो मकर राशि के लिए राशि भाव में ही चंद्रमा स्थित है, बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव सिचुएशन बनाता है। साधक तारा के साथ और अष्टक वर्ग में 22 डॉट्स। ओवरऑल सिचुएशन 90 टू 100% पॉजिटिविटी की बन रही है। इससे आपको फायदा क्या मिलेगा? सबसे पहले जो आपकी अप्रिसिएशन होगी, सेल्फ कॉन्फिडेंस में वृद्धि होगी, हेल्थ आज बहुत ही ज़्यादा अच्छी महसूस होगी, हैप्पी मूड के साथ में आज आप सुबह उठेंगे। और अक्सर आप देखेंगे जो इंसान अंदर से खुश होता है वो आसपास में जो लोग हैं उन्हों को अट्रैक्ट करता है। तो आज अट्रैक्शन भी आपका सिर चढ़ के बोलेगा। हर किसी की तरफ से आज आप सेटिस्फैक्शन महसूस करेंगे, सेल्फ कॉन्फिडेंस में आप इंप्रूवमेंट, बहुत ज़्यादा भारी उछाल महसूस करेंगे, आनंद जिसको बोला जाता है वो महसूस करेंगे। सभी प्रकार की सांसारिक सुख सुविधाएं हो गई वो आज आपको मिलेगी। पूरी तरीके से अच्छी नींद जिसे बोली जाती है वो मिलेगी। और फाइनेंशियली भी देखा जाए तो आज के दिन अच्छा दिन कहा जा सकता है। शुभ रंग आज आपके लिए रहेगा ग्रे और शुभ अंक रहेगा नंबर फोर। अब बात करते हैं कुंभ राशि की। कुंभ राशि के लिए राशि भाव से ट्वेल्थ हाउस में चंद्रमा स्थित है, नेगेटिव है। साधक तारा का साथ मिल रहा है और उसी के साथ में अष्टक वर्ग में 27 डॉट्स। ये सिचुएशन आपको 67% सपोर्ट करने की कोशिश करती है। अब यहाँ पे सपोर्ट तो मिल रहा है, पर ओवरऑल आपका खुद का जो मूड है वो सुबह से बहुत ही ज़्यादा खराब रहेगा। सुबह सुबह क्रोध, चिड़चिड़ापन, आवेश में आना, गुस्से में आना, ये आप पर भारी रहेगा। कोई इंसान आपके लिए भला करने की कोशिश कर रहा है तो उस पर भी उंगली उठा करके चीख देना, ये आज के दिन संभव है। संबंधियों से और अपनी वाइफ से आज के दिन आपका विवाद छिड़ सकता है और ये विवाद छोटा मोटा नहीं होगा, बड़े रूप में सामने आएगा, ऐसा विवाद हो सकता है। व्यापारियों को आज के दिन बहुत ही संभल करके कुछ भी काम करना चाहिए। आज के दिन हो सकता है जो आपके सामने क्लाइंट आया पूछ कुछ और रहा है, पर जो आपके अंदर गुस्सा भर रखा है उससे जो आप रिस्पॉन्स दें वो उसको अच्छा ना लगे, वो ये समझने की कोशिश ना करे कि आपका दिन कैसा है, तो इसके कारण जो प्रॉब्लम है बहुत बड़ी बन सकती है। आज के दिन निरुद्देश, बिना किसी काम के आप यात्रा करते नजर आएंगे और डर और बेचैनी में अपना दिन गुजारेंगे। शुभ रंग आज आपके लिए रहेगा रेड, शुभ अंक रहेगा नंबर सात। अब बात करते हैं मीन राशि की। तो मीन राशि के लिए राशि भाव से इलेवेंथ हाउस में चंद्रमा स्थित है। प्रतिहारी तारा का सात और अष्टक वर्ग में 38 डॉट्स। ओवरऑल सिचुएशन 67% यहाँ पे पॉजिटिविटी की बन रही है।
जो भी काम आप करना चाहते हैं आज वहां पे सक्सेस मिलेगी। इनकम में आज आपको बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। व्यापार जो आप करते हैं, खास करके लोग बोलते हैं कि लॉकडाउन के अंदर काम है तो है कहाँ पे, तो दुकानें खुली है, किराने की दुकानें खुली हैं, ऑफिसेस खुले हैं, वर्क फ्रॉम होम चल रहा है, काम हर जगह चल रहा है। हमें काम नहीं करना है वो बात अलग है, तो काम तो हर जगह हो रहा है और जो काम कर रहा है उसको आज उन्नति देखने को जरूर मिलेगी। ओवरऑल दिन सेल्फ कॉन्फिडेंस का, एप्रिसिएशन का है, रिकग्निशन का है। लोग रिकग्नाइज करेंगे आपकी एफर्ट्स को और उससे आपको एप्रिसिएशन मिलेगा। जीवन स्तर में आज आपको सुधार देखने को मिलेगा, जीवन साथी से सुख देखने को मिलेगा, परिवार से आज सपोर्ट देखने को मिलेगा। और वहीं पे अगर कोई भी आपका मामला है, यानी कि कोई भी पेचीदा मामला है, किसी के साथ में झगड़ा हुआ हुआ है, किसी के साथ में बात सही से नहीं हो रही है, सोसाइटी में जहां पे आप रहते हैं कोई बार बार आपके साथ में परेशानी करता है, तो उस प्रॉब्लम से भी आज मुक्ति मिल जाएगी। ओवरऑल सिचुएशन को देखते हुए शुभ रंग जो है वो आज आपके लिए रहेगा गोल्डन कलर और शुभ अंक रहेगा नंबर फोर। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। आइए अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय की, यानी कि किस वस्तु के दान से आपको क्या फल मिलता है। सनातन संस्कृति में दान का बड़ा महत्व बताया गया है। पौराणिक ग्रंथों में दान का महिमा मंडन करते हुए उसको भोग और मोक्ष दोनों के लिए आवश्यक बताया है। शास्त्रों में कहा गया है कि अपनी क्षमता अनुसार, आज के समय में आपकी पॉकेट कितनी अलाउ करती है उसके अनुसार दान पुण्य करने से इस लोक में सभी सुखों की प्राप्ति होकर परलोक में मोक्ष मिलता है। इसलिए मानव सामान्य परिस्थितियों में तिथि त्योहारों पर, तीर्थ स्थल पर किसी कार्य विशेष की सिद्धि के लिए दान करता है। हर धर्म में दान का खास महत्व माना गया है। दान देने से जहां मोह से मुक्ति मिलती है, वहीं जीवन के दोष भी दूर होते हैं। अन्नदान, वस्त्रदान, विद्यादान, अभयदान और धनदान, ये सारे दान इंसान को पुण्य का भागी बनाते हैं। किसी भी वस्तु का दान करने से मन को सांसारिक आसक्ति यानी मोह से छुटकारा मिलता है। हर तरह के लगाव और भाव को छोड़ने की शुरुआत दान और क्षमा से होती है। श्री रामचरितमानस अगर आपको मालूम हो तो उसमें गोस्वामी तुलसीदास जी ने कहा है कि परहित के समान कोई धर्म नहीं और दूसरों को कष्ट देने के समान कोई पाप नहीं। पौराणिक शास्त्रों में चार तरह के पुरुषार्थ का उल्लेख मिलता है: धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। इसी तरह सनातन संस्कृति में कुछ संस्कारों का बड़ा महत्व है। इसी में से एक है दान। वेदों में तीन तरह के दान दाताओं का वर्णन किया गया है, तो उत्तम, मध्य और निष्कृष्ट। धर्म की उन्नति स्वरूप सत्य विद्या के जो लिए दान दिया जाता है या दान देते हैं वो उत्तम दान की श्रेणी में आता है। स्वार्थवश यानी कि अपने स्वार्थ को पूरा करने के लिए जो दान किया जाता है वो मध्य दान की श्रेणी में आता है। और जो दुराचारी व्यक्ति को दान देता है ऐसा दान निष्कृष्ट दान कहलाता है। पौराणिक शास्त्रों में अन्न दान, विद्या दान, अभय दान और धन दान इनको ही सर्वश्रेष्ठ माना गया है। मान्यता है कि दान करने से भोगों की आसक्ति से छुटकारा मिलता है, कष्टों से मुक्ति और सुख संपत्ति की प्राप्ति होती है। जो व्यक्ति जरूरतमंद को दान करता है वह इस लोक में सभी तरह से सुखों को भोग कर फिर परलोक में मोक्ष को प्राप्त करता है। दान करने से ग्रहों के दोषों का भी निवारण आपको मिल सकता है। शास्त्रों में दान पुण्य के संबंध में कुछ खास बातें बताई गई है। इसके अनुसार दान देते समय दान देने वाले मानव का मुंह पूर्व दिशा की ओर होना चाहिए। अलग-अलग पदार्थों के दान से अलग-अलग फल मिलते हैं। वस्त्र का अगर आप दान करते हैं तो स्वर्ग की प्राप्ति होती है। गुड़ का दान करते हैं तो धन धान्य की प्राप्ति होती है। रूप और सौंदर्य की प्राप्ति के लिए चांदी का दान करना सबसे सर्वश्रेष्ठ माना गया है। वहीं पे दीपदान करने से नेत्र संबंधी कोई भी परेशानी है, कोई भी रोग है तो उससे छुटकारा मिलता है। कोई मरीज है उसको आप दवाई दान के रूप में देते हैं तो सुख की आपको प्राप्ति होती है और आपके पूरे परिवार में सुख शांति बढ़ती है। गाय को अगर आप घास डालते हैं तो पाप जो आप किए हैं उससे आपको मुक्ति मिलती है। तिल का जो दान करते हैं उससे संतान की प्राप्ति होती है और लोहे का जो दान करते हैं उनको लोहे के दान से रोगों से मुक्ति मिलती है। आशा करता हूं आपको दान के बारे में ये बता करके मैंने अपना कर्तव्य पूरा किया होगा। अब आशा करता हूं इस ज्ञान से आप अपने आप की जिंदगी में कुछ बदलाव लाएं। यहां पे समझें कि दान कैसे करते हैं, किसको करते हैं और क्यों करते हैं और उससे आपको क्या फल मिल सकता है। अब इसी के साथ में आज्ञा दीजिए, बहुत ही जल्द आपके लिए और नए एपिसोड्स लेके आपके सामने आऊँगा। मैं हूं आपका अपना मोहित Kamal shrimali. हमेशा की तरह जय श्री राम एवं जय हिंद।